कभी आपने ट्रेन से इतनी दिवानगी देखी है कि एक पूरा का पूरा रेस्टोरेंट लगा दिया गया हूँ तो आज हम आ गया है जी नाकपूर के हल्दिराम में जहां पे जी इन्हों ने पूरी-कूरी ट्रेन गोगी को कनवर्ट कर दिया है जी अपने एक रेस्टोरेंट में जहां पे डायनन भी है टेकवे काउंटर भी है और सौर्ती काउंटर भी है तो चलते अंदर और देख्ते है कैसा है कि इस जगह के जुवस्ब बुचा का डायनन रेस्टोरेंट है नोगी एक ट्रीन की बही यहां पर हर टेबल पर विंडो रहती है यहां पर हर टेबल पर विंडो गनेक्टेड है और बहुत ही प्यारा आम्बिएंट से जिए आखा को जो में भी है यह 24-7 है 24-7 है 40-seater restaurant है यहां पर अगर आपको अंदर नहीं आना है एक फास्ट्रेक काउंटर बाहर भी है कारेक आप आपके लेगे जा सकते हूं और सबके लिए मन सेल्फी पॉइंट भी है जिसको आप आप आपके फोटो ले सकते हूं मुझ एक बात बताओ नापपूर के लोगों के लिए हल्दी रामें के एक एमोशन है की नहीं बिकुल 101 पस है तो यहां पे हल्दी राम का सूप आपको अपको निए प्लेवर मिलते हैं जुच्छा बात है सबसे बहले पात सब आपको का दे रहा हूं मिक्स दे रहा हूं सर्ट ने पर दे रहा हूं प्लेवर में आपको मिल जाएगी हल्दी राम में सौफ्टी और वह भी नागपूर जंक्शन के जल्स पहार है एड़ी जा यहां से जा रहा है और उनको अपने महमानों के लिए कुछ लेके जाना है टेक आओवे में पार्सल में? तो यहां पर आ सकता है यहां पर उनका पास्ठाय काउंटर है तो यहां से लेकर जा सकते हैं अब भार से नियां ने अज्टारी अपने अपने घरादों के जा सकता है यहां पर आपको मिल जाएंगा पास्ट रेक काउंटर यहां पर सारी मिठाइया और अरो सारी जो चाली है पूप्लाइक यहां पे आपको पहले से में जाएंगे आप टोकन लीजे और उसे लेके इंजॉई कीजिए साथ ही साथ जिनको फोटोस लेने का बहुत जादा शौक है उनके लिए इन्हों नहीं पे सेल्फी पॉइंट मना लिए जो कि यह जी पूरा का पूरा फ्री आईए आप यहां पे ट्रेन के साथ फोटोस लीजे पीछे हल्दीरा में एक्स्प्रेस लिखा हुआ है और बहुत ही जादा बढ़िया फोटोस आती है यहां पे और बैगरण में आपको मिलेगा नाकपूर जंशन का रेलवे सिश्शन का क्या बात है तो अगर आप नाकपू आरे एक बार यहां पे आके यहां की डाइन इन बोगी में खाने का मसा ज़रूर लेना और ज़रूर रतना आपको यह कैसा लगा